गोरा और खुबसुरत चेहरा हर किसी के लिए जरूरी होता है और कई सारे लोग अलग अलग तरह की चीजों का इस्तमाल करते हैं अपने चेहरे को गोरा और खुबसुरत बना लेते हैं लेकिन चेहरा गोरा होने के बाद भी उनके आखों के नीचे के काले घेरे साप नहीं होते हैं। जिसकी बज़े से चेहरा गोरा होने के बाद भी काफी खराब दिखता है। चेहरे की त्वचा में किसी भी तरह का परिबटन आने पर आंखों के नीचे की स्कीन पर इसका आसर बहुत आसानी से दिखने लगता है। में मिले रसाइनों की करण कभी कभी तेहरे पर एलर्जी हो जाती है। जिसकी वज़ा से आँखों के नीचे डार्क सरकल हो सकता है। आँखों के नीचे की त्वचा बहुत नाजुक और पतली होती है। इसे हाथ से रगणने या नाखुन से खुजलाने की वज़ा से भी तुचा का रंग गहरा हो जाता है। अगर परिबार में किसी वक्ति के आँखों के नीचे डार्क सरकल हो तो आपको भी यह समश्या हो सकती है। इसके अलावा अगर आप धुमरपान करते हैं तो भी डार्क सरकल की समश्या हो सकती है। अगर आप अधिक तनाब में रहते हैं तो आपकी चेहरे की चमक गायब हो सकती है। तनाब की वज़ा से आँखों में भारीपन और ठकान दिखती है जिसकी वज़ा से आँखों के नीचे डार्क सरकल हो सकती है। इसके अलावा सरीब में आईरन की कमी से भी डार्क सरकल की समझ्छा पैदा हो सकते हैं इसलिए आज हम आपको ऐसा नुश्के के बारे में बताने जार हैं जिसका इस्तिमाल करके आप अपने काले घहरों की समझ्छा से छुटकरा पा सकते हैं आज हम आपको जिस नुस्के के बारे में बताने जार हैं उस नुस्के को बनाने के लिए आपको बस दो चीजों की ज़रुत पड़ेगी और ओव चीजें आपको बड़ी आसानी से किसी भी दुकान पर मिल जाएगी टमाटर का इस्तमाल तो लगभख हर कोई करता है लेकिन फिर भी कई सारे लोग नहीं जानते हैं कि टमाटर का इस्तमाल खाने के अलावा तोचा के लिए भी क्या जाता है और आपके घर में मौजूद टमाटर की मदद से आप अपने आखों के नीचे काली घेरों से छुटकारा पा सकते हैं आइए जानते हैं इस नुस्के की बनाने का तरीका इस नुस्के को बनाने के लिए सबसे पहले टमाटर का रस निकाल लीजे और उस रस में एक चमबच निमू का रस मिला दीजे फिर दोनों चीजों को अच्छे से मिला कर एक पेस्ट बना लीजे पेस्ट बनाने के बाद इस पेस्ट को अपने आखों के नीचे लगाएं और 15 मिनीट बाद ठंडे पानी से धो लीजे इस थीजे टीजे